Very good morning all of you and very welcome to my channel Drishti IAS PCS. देखिए, इस वीडियो में आपको पता है कि जैसा कि हम लोग हिंदी मीडियम की से आंसर राइटिंग की कॉपी जो है वो देख रहे हैं, उसकी सीरीज़ चला रहे हैं और इसमें हम दिव्या तन्वर और अपना रवि सिहाग इनकी कॉपीज़ ले रहे हैं। तो इस बार हम रवि सिहाग की एक और आ, कुछ क्वेश्चंस लेकर आए हैं, तो एक बार इनको हम देखते हैं। इससे पहले भी हमने दो कॉपीज़ देख ली है, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो वो और देख लीजिए, और भी बहुत सारी कॉपीज़ हम पहले देख चुके हैं। तो चलिए ये वाला क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं कि भारत में वर्तमान उर्वरक सब्सिडी व्यवस्था से संबंधित मुद्दों को रेखांकित करते हुए इस संदर्भ में सुधारों की आवश्यकता पर चर्चा कीजिए। देखिए, भारत में यूरिया नीति के अनुरूप यूरिया पर सरकार उत्पादकों को उत्पादन आधारित सब्सिडी प्रदान करता है। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने उत्पादन आधारित सब्सिडी पर अंडरलाइन किया है, जबकि अन्य उर्वरक पर पोषक तत्व आधारित सब्सिडी व्यवस्था है। ठीक है, अब इसके कुछ जुड़े हुए मुद्दे और मुद्दे देख लेते हैं। इसमें इन्होंने क्या किया, एक, एक डायग्राम बनाया है और उसमें इन्होंने मुद्दे के बारे में बताया, कौन कौन से मुद्दे, जैसे कि जुड़े हुए जो कौन कौन से मुद्दे हैं, आर्थिक मुद्दा है, पर्यावरणीय मुद्दा है, संस्थागत व नैतिक मुद्दा है, ठीक है, और सामाजिक मुद्दे हैं। तो सबसे पहले हम सामाजिक मुद्दे की बात करें तो भूमि अवनयन व जल प्रदूषक, समावेशी व सतत विकास की समस्या है। ठीक है, इससे सामाजिक ये उर्वरक से एक समस्या है। दूसरा आर्थिक मुद्दा क्या है उर्वरक से, आर्थिक समस्या है कि बढ़ता सब्सिडी बिल छह साठ हजार करोड़ रुपए, अन्य अवसंरचनात्मक जो जो चीजें होती हैं उन पर कम पड़ रहा है। उसके बाद पर्यावरणीय मुद्दा है, सब्सिडी सब सस्ते उर्वरक अधिक उपयोग होता है, संस्थागत व जो नैतिक मुद्दे हैं अधिक उपयोग डाला जाता है, लीकेज व अन्य लीकेज होता है, जैसे अन्य देश नेपाल, अन्य उद्योग, अमोनिया उद्योग, इन पर थोड़ी सी समस्या हो रही है। उसके बाद जल व भूमि प्रदूषण, नाइट्रोजन उर्वरक, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन और भूमि की अम्लता में वृद्धि। ठीक है, तो इस तरीके से इन्होंने पर्यावरणीय मुद्दे, नैतिक मुद्दे, संस्थागत मुद्दे, आर्थिक मुद्दे, इन सब मुद्दों के बारे में यहाँ पर चर्चा की। अब कुछ लोगों को एक थोड़ा सा डाउट होता है क्या क्या हिंदी की आंसर राइटिंग में हम कुछ शब्द इंग्लिश के यूज कर लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर इन्होंने एंटोर वर्क लिखा है। तो इस तरीके से आप कुछ जो सिंबॉलिक होते हैं उनका उपयोग कर सकते हैं। इसके पश्चात अब आता है सुधार में प्रयास। तो देखिए सुधारों में जो प्रयास है इसमें क्या क्या दिया गया है, प्रत्यक्ष लाभ अंतरण, ठीक है, ओपन सब्सिडी के बजाय जरूरत आधारित सब्सिडी देना। ठीक है, ये बहुत ही अच्छा है कि जिसको जरूरत है आप उसी को सब्सिडी दीजिए, भेड़ चाल जैसे नहीं कि आप सबको ही दिए जा रहे हैं। ठीक है, भूमि जोत का डिजिटली करना, फसल मानचित्र, फसल आना, फसल अनुसार सब्सिडी वितरण करना, ठीक है, नीम कोटेड यूरिया या मृदा स्वास्थ्य कार्ड जैसे नवाचार पूर्णतः लागू किए जाएं। नीम कोटेड एरिया और मृदा स्वास्थ्य कार्ड ये बहुत ही अच्छी योजनाएं हैं। अगर आपने इन देखिए इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं यहाँ पर कुछ योजनाओं के बारे में आपको जानकारी होना अत्यंत ही आवश्यक हो जाता है। एग्रो क्लाइमेटिक कृषि को प्रोत्साहन देना, जैविक खेती व जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग को प्रोत्साहन देना यहाँ पर यह है। अतः उपयुक्त उपायों के साथ सतत कृषि पर भी पर राष्ट्रीय मिशन के अनुरूप जागरूकता सृजन व किसानों को विस्तार सेवाएं देकर उर्वरक आधिक्य पर रोक लगाने चाहिए, ठीक है। तो ये इनका कंक्लूजन रहा है। कंक्लूजन में इन्होंने क्या किया है कि जागरूकता सृजन सतत कृषि पर जो राष्ट्रीय मिशन है, एक ये एक बहुत अच्छी योजना है, इसका इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है। तो यहाँ पर आपने इस क्वेश्चन में देखा कुछ करंट से डाटा लाना जरूरी है और दूसरी चीज आपको कुछ जो योजनाएं चल रही हैं कृषि आधारित, वो योजनाओं के बारे में अच्छी गहरी जानकारी होना चाहिए, तभी आप अपने आंसर के अनुरूप उनको ढाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में जलवायु प्रत्यास्थ कृषि की आवश्यकता की पहचान करते हुए चर्चा कीजिए, इसे कैसे प्राप्त किया जा सकता है। देखिए, जलवायु प्रत्यास्थ कृषि से तात्पर्य फार्मिंग की ऐसी विधि से है जिसमें जलवायु विशिष्ट अनुप्रयोगों के द्वारा उत्पादकता, लचीलापन, अनुकूलन में वृद्धि की जा सकती है। आवश्यकता की बात करें तो आर्थिक जरूरत है, आर्थिक समीक्षा, यहाँ देखिए यहाँ पर ये करंट से लिया गया है, आर्थिक समीक्षा के अनुसार जलवायु परिवर्तन से किसान आय में 15 से 20 परसेंट की कमी होने की संभावना है। पर्यावरणीय जरूरत, हालिया पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय रिपोर्ट के अनुसार उन्नीस सौ इक्यानवे से 2015 के मध्य तापमान में 0.7 डिग्री की वृद्धि हुई है। मानसून पैटर्न में बदलाव, भूमि निम्नीकरण 30 परसेंट व जल प्रदूषण के खतरे, सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु। दूसरा, उसके बाद है राजनीतिक जरूरतें, किसानों की आय दोगुनी करना। देखिए यहाँ पर अपन जैसे दुगुनी लिखते हैं ना, टू एक्स लिख दिया, आप इस तरीके से कर सकते हैं, टू एक्स मतलब दुगना, ठीक है। उसके बाद सामाजिक जरूरत की बात करें तो कृषि में पिछड़ेपन में कमी कर किसानों का सशक्तिकरण करना, ठीक है। प्राप्ति के उपाय है तो प्राप्ति के उपाय में एक ऐसा इस तरीके से डायग्राम बनाया छोटा सा, और इस तरीके से नवाचार पद्धति का प्रयोग, जैसे जीरो रिलीज, ये क्या है, फसल विविधीकरण, पर्माकल्चर्स, एक्वाकल्चर, एक्वापोनिक्स, इस तरीके की जो खेती उनको बढ़ावा देना। संस्थागत तंत्र व नीति व्यवस्था, पर्यावरण व कृषि मंत्रालय का राज्यों से अभिसरण व समन्वय, सतत कृषि मिशन में राजनीतियां व लक्ष्यों का निर्धारण, तकनीकी हस्तक्षेप व सूखा रोधी फसलें जैसे जलवायु जानकारी में वृद्धि करना, किसान पक्ष की देखो प्रभावी आउटरीच कार्यक्रम, प्रभावी प्रशिक्षण व बीमा व्यवस्था, उपयुक्त उपायों के साथ मल्टीपल लैंडस्केप अप्रोच, ग्रामीण शहरी इंटरफेस प्रवर्धन आदि के साथ ग्रीन एजी जैसी परियोजनाओं को पूर्णतः क्रियान्वित करना चाहिए। तो आपने समझ लिया इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे करना है। देखिए ये वाला जो दूसरा वाला क्वेश्चन है पर्सनली मुझे काफ़ी टफ लगा, क्योंकि इसके बारे में आपको एग्रीकल्चर की बहुत अच्छी जानकारी होना चाहिए सारे। अब देखिए ना उन्होंने कितने अच्छे से हर चीज़ को अप्रोच किया है, कितनी सारी मतलब इनको गहन जानकारी है कि इन्हें हर एक चीज़ के बारे में, हर एक आप योजना के बारे में, कृषि से संबंधित कि जितनी परेशानियां हैं उसके बारे में, तो इन सब का जानना और उसको, उसको अपने आंसर राइटिंग में उतारना आ, सच में एक, एक बहुत ही डिफिकल्ट कार्य है। तो अगर आप भी इस तरीके के आंसर राइटिंग करना चाहते हो तो मैं कहती हूँ आपको बहुत बहुत हार्ड वर्क करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं किस तरीके से उन्होंने आर्थिक समीक्षा को भी यहाँ पर लिया है और बजट को भी लिया है। बजट में जितनी योजनाएं चल रही हैं सरकार की, जितनी कृषि से संबंधित, उर्वरक से संबंधित जितनी योजनाएं चल रही हैं, यहाँ पर इनका समावेशन बेहतरीन रहा है। मुझे पर्सनली इनकी आंसर राइटिंग बेहतरीन लगी है। देखिए बंदा कभी इस पोजीशन पर पहुंचा है इतने टाइम बाद तो उसने बहुत मेहनत की है और तभी वो यहाँ तक पहुंचा है। इनकी ये आंसर राइटिंग बता रही है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you and thanks for watching.